टीवी के पॉपुलर शो तारक महता का उल्टा चश्मा का नाम तो आप सभी ने जरूर सुना होगा। आप में से बहुत ऐसे होंगे जो हर रोज इस सो को देखते होंगे। तारक महता का उल्टा चश्मा बीते 15 सालों से टीवी पर चल रहा है। कभी इसकी टी आरपी नीचे गिती है तो कभी ऊपर जाती है। लेकिन शो लगातार लोगों को हसाता आ रहा है। लेकिन इस शो में जो सबसे ज्यादा चर्चा का विसे रहता है वह है चंपकला यानि अमरित भट। बता दे कि उनको लेकर ये खबरें आई हैं कि वह चेन स्मोकर है। को बता दे कि गुजराती सीरियार पहले एक टीवी शो पर आता था जिसका नाम था दुनिया से उन्धा चश्मा। उसके बाद यह सो आया तारक मैता का उल्टा चस्मा। इस शो में ऐसे तो सभी किर्दार बहुत ही एहम हैं लेकिन जेठा लाल का रोल लीट बताया जाता है। उनके पिताच चंपकलाल का रोल अमरत भट निभाते हैं जो सभी को शो में अच्छी सिक्षा देते हैं लेकिन असल जिंदगी में उनकी लाइफस्टाल कैसी है आईए हम आज आपको बदाते हैं। चंपकलाल की किरदार को निभाने वाले अमरत भट पच्चास वर्ष के और उन्हें सबसे लोगप्रियक किरदार को निभाने का मौका बिला। दिलिप जोशी ने F.I.R. जैसे पॉपुलर्स शो में भी काम किया है। रिपोर्ट की माने तो अमरत भट को एक एपिसोड के 80,000 रुपे बतौर फीस मिलती है। खबरों की माने तो अमीत भट शुरू में काफी बीडी पिया करते थे और वह चेन स्मोकर भी रहे हैं। बताये जाता है कि दिलिप जोशी से उनकी अच्छी दोस्ती थी और वह अक्सर ही हसी मजाग किया करते थे। उनकी इस हसी मजाग की वज़ह से उन्हें इस शो में गुस्ते को शो में ज्यादा दिखाते हैं और लोग इसी अंदाज को सबसे ज़्यादा पसंद भी करते हैं। उनके गुस्ते पर लोग बहुत खुश होते हैं। आमित भट के शादी सुदा लाइफ के बारे में बात करें तो कृती भट से उनकी शादी हुई है और वह हमे हुआ है